जो हमारा मकासित थे वो अभी इंशालाद पूरे होते नदर आते रहेंगे जो हमारा मकासित थे वो अभी इंशालाद पूरे होते रहेंगे किल्जमात तो लगाए जाते हैं मगर आवाम को हकीकत कौन बताएगा वरकम तु नियूस्पीट नाकदीन शुरू से ही हकूमत पर संजीदा मौमलात में गयर संजीद्गी का मुझारा करने का इल्जाम लगाते रहे हैं और एक बार फिर हकूमत ने अपनी गयर संजीद्गी का सबूत भी दे दिया संजीद्गी तरफ से 24 गंटे में बलतियाती निजाम के दो मुखलिव ओर्डिनिंस जारी होने से हकूमत के अंदर पाई जाने वाली कन्फ्यूजन नजर आने लगी है और ये भी दिखाई देता है कि अफरत तफ्रीज से हकूमत का निजाम चलाया जा रहा है दो जुलाई को सिंध हकूमत ने रातों रात सूबहे में कमिशनरी निजाम बहाल कर दिया था और उसके बाद से हकूमत मसलसल पूरी कौम को कमिशनरी निजाम की खूबिया और मुश्रब दोर के बलतियाती निजाम की खामिया समझाने की कोशिश करती रही है मगर दो रोस कबर साबिक वफाकी वजीर बाबर आवान ने गवरनर सिंध डॉक्टर इशु तलबात मुलकात की और इस मुलकात के बाद गवरनर सिंध ने दो ओर्डिनिस जारी किये थे जिसके तहट कराची और हैदराबाद में दो हर्जा एका बलतियाती निजाम बहार करके कमिश्टरी निजाम खतम कैथा जबकि इस सूबे के बागी इसलाम में कमिश्टरी निजाम नाफिज रखने का फैसला हो गया था इस मौका पर बाबर आवान साहब ने इस फैसले की हक में क्या दलाल दिये रदे की ज़राएद लोकल गर्मेंट और्डिनेंस रिस्टोर किया गया है उसकी एप्लिकेशन से अमलदारी से दो शेरों को हमने एक्स्क्लूड किया है डिस्टिक्स को बलके डिस्टिक्ट कराची एंडिस्टिक्ट हैदराबाद और ऐसा कोई पाकिस्तान में पहली मरतबा नहीं हुआ कि लोकल गर्मेंट के मुख्तिलिफ यूनिटों के अंदर या एक ही यूनिट के अंदर मुख्तिलिफ निजाम ना चले हो मगर हकूमत अपने इस पैसले पर बमश्किल 24 घंटे ही काईम रह सकी क्योंकि इस पैसले पर हकूमत की इतिहादी जमातों, अवामी नेशनल पार्टी, मुल्टिमिक फंक्शनल और काम परस जमातों ने इसे सिंध की तकसीम करार देते हुए इस चदीद इतिजाश किया था एन पी सिंध किस तदर्शा इस सेयद ने इस पैसले पर क्या खा, हो भी देखे ज़ए है इस फैसले पर खुद पीपस पार्टी सिंध के रानुमा और कारकुनों ने सक्ट इतजाश किया था और इसे सिंध में एक नए सुबे के क्याम की साजश قरार दिया था इस उर्टशाल के बात, वजीर आला सिंध सिंध काईम अलीशा ने सधर जर्दारी को इस सुल्टशाल से आगा किया सब्स जर्दाई ने वजीर आला सिंध को हिदायत दी कि पूरे सूबे में 2000 का बलडियाती निजाम बहाल कर दिया जाए और यू सिंध हकूमत सिर्फ 24 गंटे के अंदर ही अपने फैसले को वापस दिने पर मजबूर हो गई जबके सिंध की कौम परस जमातों ने कमिशनी निजाम के खातमे पर हकूमत पर सक्त तनकीद की और आज सिंध भर में हर्टाल की है जबके इस हर्टाल के दौरान कराची में फारिंग और बस जलाने के वाकियात भी पेश आए जबके बल्दियाती निजाम 2001 की भाली के बाद तवक्व की जा रही है कि MQM जल्दी हकूमत में शामिल हो जाएगी इस बारे में सिंध के वजीर बल्दियात आगास सिराल जुरानी में क्या का वो भी देखे जाए देखें MQM हकूमत का हिसा रही है उन्होंने रिजाइन किया है अभी दक उनकी रिजिगनेशन एकसेप्ट नहीं हुई है इन्शाला वो ईड़ से पहले बाद जाएंगे दूसरी तरफ आज रावर पिंडी में होने वाली कोर कमांडर कॉन्फरंस में कराशी की सुर्टेहाल पर पौजी खियादत ने तश्वीश का इजार कर दिया है जिसे बहुत से तद्जियकार इस मौकर पर बहुत एहम करार दे रहे है बल्डियाती निजाम के खातमे और कमिश्री निजाम की भाली पर हकूमत ने इस पैसले को अवाम के मफाद में करार दिया था पिर जब एक माँ बादी कमिश्री निजाम की जगा तिर्फ कराची और हैदराबाद में बल्डियाती निजाम को भाल किया गया अगर ये अवामी मफाद है तो फिर जाती मफाद जा होगा। मगज़ सवाल है कि अगर अवामी मफाद में हकूमत ने कमिश्वी निजाम नाफिस करने के बाद बलड़ाती निजाम 2001 दो बारा बार करना ही था तो गुदश्टा एक मामी जो तीन सौ बेगुना अवाम कराची में मारे गए हैं इनके खून का इस्ताब कौन देगा और कौन लेगा मगज़ पहले कमिश्वी निजाम की हवाले से देखते हैं एमन की रिपोर्ट 27 जून को MQM ने कश्मीर एलेक्शन में कराची की दो नशस्तों पर इंतखाब मलतवी किये जाने पर हकूमत से लाहिदगी का इलान कर दिया था इस मौके से फाइदा उठाकर हकूमत नौ जूलाई को सिंध भर में बल्दियाती निजाम 2001 खतम करके कमिशनरी निजाम को बहाल कर दिया 19 जूलाई को गवनर सिंध डॉक्टर इश्रत लिबाद ने दुबारा अपना ओधा संभाल लिया 6 अगस को साबक विफाकी वजीर कानून बाबर रवान ने गवनर सिंध से मुलाकात की और सिर्फ कराची हैदराबाद में कमिशनरी निजाम की जगा बल्दियाती निजाम 2001 बहाल करने का इलान किया इस इलान पर सिंध भर की कौम परस जमातों बलके खुद हकूमत की इतिहादी A.N.P. और मुस्लिम लीग फंक्शनल ने सخت इतिजाज किया जबके खुद पीबल्स पार्टी सिंध के रहनमाओं ने भी इस फैसले की सخت मुखालिफत की और इसे सिंध की तकसीम करार दिया इस पर हकूमत 24 गंटे के अंदर ही इस फैसले को वापस लेने पर मजबूर हो गई और पूरे सिंध में बल्दियाती ओर्डिनंस 2001 बहाल कर दिया गया गुजिश्टा एक माँ से हकूमत कमिशनर्टी निजाम की खूबिया बयान करती रही है और इस बल्दियाती निजाम को एक आमिर का निजाम करार देती रही है मगर अब आमिर के निजाम को दुबारा पूरे सूबे में नाफिस करके हकूमत कौम को क्या पैगाम दे रही है न्यूस बीट के लिए एमन खान समा इसलामबाद इसी पर बात करने के लिए वर्य वर्म वर्कम तो शाजिया मरी साहबा पाकस्तान पीपल्स पार्टी की है हमरुकर ने हमें जॉइन करे हैं शाही सेयद साहब एन पी के सुबाई सदर है वर्य वर्म वर्कम तो बोथ अफ्यू सबसे पहले मुझे पिताएगा शाजिया मरी साहबा अवाम की मफाद में हर काम किया जाता है मकर जब बार बार एक फैसला लिया जाता है दोबारा एक और फैसला लिया जाता है पिर एक और फैसला लिया जाता है तो अवाम भी कन्फ्यूज हो जाएगी कि उनके मफाद में हैं क्या शुक्रिया फरिया यकिनी तोर पर ये काफी चैलिंजिंग मराहिल थे जिन से हम गुजरे हैं और जहां सवासिता होता है 2001 लोकल गवर्मेंट निजाम को जो जैनल मुशरफ में राइच किया था उसके हवाले से जो हमारे रेजिवेशन्स हैं वो हमेशा वाज़े रहे हैं पहले भी हैं कि वो एक डिक्टेटर का राइच किया हुआ निजाम था जो सिर्फ और सिर्फ चंद मफ़सात के लिए सामने आया था और चंद लोगों को खुश करने के लिए सामने आया था बेरहाल लोकल गवर्मेंट निजाम के हम खिलाफ नहीं है पाकिस्टन पीपूस पार्टी के मैनेफेस्टों में भी दर्फ है कि तीन टेर्स होंगे हुए हुकूमत के जिसमें लोकल गवर्मेंट भी शामिल है आप नहीं तो यही खाईश है शुरू दिन से फरिया कि जो लोकल गवर्मेंट निजाम है जो बेपर का निजाम है उसमें खातरखा रिफॉर्म्स लाकर हम बहतर जो निजाम अवाम के लिए हैं वो सामने ला सकें जहां तक आपने अवाम की मफाद की या उनको फाइदा पहुचाने की बात की तो देखें अब बात है stability की बात है जिस अमन के लिए हमने 26 जुलाइ को भी आपको याद है कि महम महम एक का आगास किया कि जी यूं तो हम डायलोग प्रॉसेस में हैं रेकंसिलियेशन के मोड में हैं लेकिन फिर भी जरूत इस बार की थी सामस्लमी नून के शाहिए सीज साह मुझे ये बताईगा कि आपने का सिंध की तकसीम हो सकती है एक फैसले से सिंध की तकसीम का कहा से तालुक हो जाता है यहाँ पर यह तो एक हकीकत है कि यहाँ पर एक सोच ऐसा डवेल्ट हो रहा है कि कराची और हैदरबात अमारा है और बागी सिंध किसी और का है यह मुझे दोर में लिएवा काला कानून था जिसको उस वक्त भी आमने कंडम किया ता क्योंकि यह सुबाई मुझे में में सुबाई खुद मुखतारी में मुझे जाता था और था चुकि डारिक ये जो नाजीमीन था इनको मरकस से ही डारिक डिल करते थे और दूसरी इसकी जो खराबी के सुबाई गुर्मेंट उसमें बेखबर होता था और सुबाई गुर्मेंट पोस्टापस के तरह काम करता था सरब डाखाने के लेटर लोसूल करना और देना होता था लेहाज़ा आमने मुशरब के बरसर इग्लेदार होते वे इस प्रोग्राम को कैंसल कर तनकीज दे निशाना बराया कंडम जिया था और अवाम के मफाद में आमने नहीं समझा था और हर फुजी आमर अपने ले ले कोई नहीं नगाँ Нजम लाताए सभास तर्म जोड़ ने आपस में बते के बेहाज़ें तो आप मेरी बात सुने आप अपने तरफ से राए अगर ऐसे दोगे तो पिर आप खुद एंकर भी बन जाओ और सवाल जवाब भी खुद करते जाओ मैं तो आप जिरे कुछ करते हो कि देखो अमारा तक्सीम है ना अगर एक प्रोविंस के अंदर ही आप दो कानून चलाए है एदरबाद और कराची कुछ हो और बाकी सिन कुछ हो तो आप क्या समझोगे आप यहां पर गुवर्नर का इस्तियार होगा कराची एदरबाद को मुझा नहीं किया था तो अगर उस चीज को Have बोलें ना बोला जाये तो फिर आप मुझे बता कर रहां, आप सवाल मुझे बताया कर कि इसे लिए हमने इसमरी से भी है और यहां पर बें इस पे हैधिजाई भी किया और मजीद भी अब मैं बता दू कि हम इस निजाम का जो मुषरब का दिया वकाला कानून है इसको हम अमेशा ही करनेम करते रहेंगे फिकर नहीं करें अब पेले भी क्यों अब भी करेंगे यह बिद्हा पीपल्स पार्टी ने जो किसे देख रही आपके फरिया जात तक कदम उठाने की बात प्रविंशल एटानिमी है और ये सुभाई मुक्तारी है आफ्टर जो एन फसी वार्ड है लेकिन ये फैसले अगर सुभा की रोशनी में हो जैसे असेम्बली में बिल पास करवाया गया अगर असेम्बली को इन सेशन लाकर ये कारवाई की जाती तो ये तो रात के अंदेरों में तो आमराना फैसले हुआ करते हैं पाकिस्तान की तारीख में ये ये आमर लोग रात की तारीख में फैसले करते हैं और जो बढ़के मारते हैं इस साइट पे आकर वहां पे बीगी बिली की तरह रात को जाकर फैसले कर लेते हैं लेकिन हम तो हम तो कहते हैं हमारा तो पं और जहां तक इन पार्टी का तलुक है यह कभी इनका आना जाना पूरी कौम तुमाशा देख रही है और जिस तरह से कराची के लोगों का बेदर्दी से खतल किया जा रहा है जिस तरह से वहां पर टार्गेट किलिंग की जा रही है तो इसका मतलब है कि ये पावर की जंग है ये एक्तिदार की जंग है इक्तिदार की जंग है कि आपका पसंदीदा निजाम आ जाएगा देखें किसी के पसंद और नापसंद का मस्ला नहीं है मस्ला यह है किसी प्रेशर पे दबाव पे दाष्ज पे दिश्चत और वहक्षट के खोव बुन्यात पे अगर आप नजाम तब्ल करते रहेंगे, सेम्बिलों को बाइपास करेंगे फार्लिमेंट को बाइपास करेंगे वो ओर्डिनेंस के जरिए और हैट-ाउक के जरिए आप हुकुमते चलाएंगे तो आप पर अस्तकाम करा रहे रहे गाँ ये तो हुकुमत की जो है उसकी जो विल है उसमें कोई विल नहीं है कि वो कोई स्यासी फैसला देर पर बन्यादों पर कर सके 24 गंटों में पीप्लिस पार्टी ने चार कलाबा गांखाई है 15 दिन पहले ये सारे एम पीप्लिस पार्टी के वजिर आला वो सब शेर में हो जमालोगा रहते और बड़े पंड़े डाल रहते कि उन्होंने कमशनी निजाम बाल किया है सारी कौम से मुबारक हैं विसूल करते फिर रहते फिर क्या हुआ दस दिन में कि अचानक उन्होंने सिंद्ध को दो मुटावाजी निजाम दे दिये कराची एदराबाद के लिए एक निजाम और सिंद्ध के देई लागों के लिए दूसरा निजाम पिर जब सिन्द के कौंपरस्टों ने एज़ाद किया दो रात उन्होंने फिर ये मुश्रफ का 2011 का निजाम ले आए तो हम अपनी मर्जी का निजाम नहीं चाहते हम कहते हैं कि ये एड़ाउक बन्यादों पर ये हुकमरान जो है अपने एकदार को तोल देने के लिए जो हवाम दुश्मिन फैसलिक कर रहे हैं